अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Lahori Chicken बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से कुछ मेरी स्टाइल में इसकी रेसिपी आपको बहुत लोगों ने बनाई हुई है, आपको देखने मिल जाएगी।
Steam Chargha.
मगर हर इंसान ये रेसिपी को अपने अपने तरीके से कुछ अलग स्टाइल में बनाते हैं। इसे खाने में, इसको खाने में इसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है और बहुत ही मज़ेदार होता है, क्योंकि इसके अंदर चिकन का भी आता है फ्लेवर और इसमें हम जो हम सब्जी डालते हैं वो सब्जी का भी फ्लेवर आता है। और सच्ची एक बात बोलूँ, ये रेसिपी जो डाइट पे है उन लोग भी आसानी से इसे खा सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा ऑयल नहीं होता है। और देखने में भी जितना खूबसूरत लग रहा है ना गाइस, खाने में भी उतना ही मज़ेदार था, क्योंकि हम लोगों ने इसे बनाकर खाए और फर्स्ट टाइम बनाए थे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हम एक बड़ी सी मुर्गी ले लेंगे, उसको हम बीच अच्छी तरह से साफ़ करके अच्छी तरह से धो लेंगे और उसके अंदर हम लगा लेंगे कट, है ना। अभी आपको अगर जो साइज़ की मुर्गी लेना है आप ले सकते हैं। मैंने उन्हें बोली थी कि मुझे एक किलो तक का देना, तो को कटिंग बिटिंग करके यानी साफ बीप करके मुझे कम से कम ये पौना किलो चिकन पड़ गया पूरा अक्खा। अभी हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले थोड़ा मैरिनेट कर देंगे। जैसे कि इसमें डालूंगी मैं आधा चम्मच नमक, चारों बाजू फैला के इस नमक को डालना है। आधा चम्मच नमक को हमें चारों बाजू फैला कर डालना है। उसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भर के मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। अगर आपको कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा और भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ में एक नींबू का रस, नींबू को हम बीच में से कटिंग कर लेंगे और उसके अंदर की बीज निकाल देंगे और सारे रस को निचोड़ के हम इसमें डालेंगे। टोटली पूरा एक अक्का नींबू हमें इसमें ऐड करना है और इन सबको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है कि हमारे चिकन के अंदर ये नमक और नींबू और अदरक लहसुन का पेस्ट अंदर अंदर तक का चला जाए एकदम अच्छे से। उसके कट तक का हमें हाथ डाल के अंदर लगाना है, अंदर के पॉइंट पे भी हमें अच्छी तरह से लगा लेना है। और इसे हम कम से कम रख देंगे एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। जैसे कि गर्मियों का मौसम है तो आप इसे फ्रिज में रख देना, अगर ठंडियों का मौसम है तो आप इसे बाहर भी रख सकते हैं। बरोबर बोली ना आसिफ मैंने?
एकदम बराबर।
तो चलिए, हाँ गाइस, अगर आप लोगों को मेरे ब्लॉग के वीडियो देखने हैं तो आप लोग मुझे अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पे फॉलो कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत ही कम मसाले जाते हैं, ज़्यादा नहीं जाते। एक घंटे बाद मैं इसे फ्रिज में से निकाल लूँगी। यहाँ पर मैंने रखी हूँ आधा से भी कम कढ़ाई में तेल रखी हूँ गर्म होने के लिए। तेल जैसे ही अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो गैस को हम कर देंगे एकदम स्लो, एकदम स्लो कर देंगे और बहुत ही धीरे से और बहुत ही आराम से इसे इस तेल में छोड़ेंगे। गाइस, इस तेल में इसे छोड़ने के समय अपना काफ़ी ध्यान रख के छोड़ना, कहीं ये तेल हमारे आंख पे ना उड़ जाए या हमारे हाथों पे ना उड़ जाए, इसीलिए उससे क्या बोलते हैं, बहुत ही क्रेल हाँ, ऐसे आप करना।
के केयरफुली करने का।
इसे मैंने काफ़ी आराम आराम से छोड़ी थी क्योंकि मेरा तेल काफ़ी गर्म हो चुका था, तो मैं इसे चम्मच की मदद से इसके अंदर छोड़ रही थी।
आराम से जब ये इसके अंदर चला गया तो फिर मैंने गैस को ऑन कर दी। मैंने मेरा तेल ज़्यादा गर्म होने की वजह से मैंने गैस को भी बंद कर डाली थी। फिर मैंने गैस को ऑन कर दी। इसे अलट पलट करके एक तरफ से मैंने पाँच मिनट पकाई और दूसरी तरफ से भी मैंने पाँच मिनट पकाई, यानी पाँच मिनट या टोटल मैंने इसे दस मिनट तक पकाई। उसके बाद में मैंने इसे ऑयल में से निकाल के एक बर्तन के अंदर रख दी। अभी इसे हम रख देंगे एक साइड में, एक ही साइड में रखना है, फ्रिज में वगैरह कहीं पर भी नहीं रखना है। इसका एक मसाला बनाकर भी हम रेडी करेंगे। बहुत ही सिंपल मसाला मैंने अपनी स्टाइल में घर में बनाई हूँ। तो चलिए यहाँ पर एक बर्तन ले लेंगे, उसमें हम डाल देंगे आधा वाटी दही। आधा वाटी दही डालेंगे क्योंकि मेरा होममेड दही मैं कैसे बनाती हूँ गाइस, अगर आपको देखना है तो उसकी लिंक आपको आई बटन में आ जाएगी, आप देख सकते हैं। चलिए पाउडर मसाले डालेंगे। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच, चिल्ली फ्लेक्स एक चम्मच, आधा चम्मच नमक और धनिया पाउडर हम इसमें एक चम्मच ऐड करेंगे। बराबर बोलिए ना सिर्फ सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे।
एकदम बराबर।
हल्का सा फूड कलर भी इसमें आप डालना। एक चम्मच हम अदरक लहसुन पेस्ट भी डालेंगे। गाइस इसका मसाला इतना टेस्टी बना था ना कि आप इस उस मसाले को रोटी के साथ में भी खा सकते थे। इसमें डाल लेंगे एक चम्मच Dark soya sauce.
Soya sauce. हाँ।
उसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच भर के हम्म वाटी को अच्छी तरह से साफ करेंगे, वेस्ट हमें कुछ भी नहीं करना है।
रेड चिल्ली सॉस.
इसी के साथ में मैं इसमें डालूंगी टमाटो केचप दो चम्मच, क्योंकि इसमें थोड़ा खट्टा मीठा और तीखा जब टेस्ट आता है ना तो खाने का मज़ा ही कुछ अलग हो जाता है। अगर आपके पास में टमाटो केचप नहीं है तो उसकी जगह पे आप हनी भी डाल सकते हैं, हनी भी नहीं है तो आप थोड़ा सा शक्कर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें डाल दूंगी मैं फूड कलर, तो मैं ये रेड फूड कलर डाल रही हूँ। अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो फूड कलर को आप स्किप कर देना, बराबर ना आसिफ?
एकदम बराबर।
चलिए अभी इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, एकदम अच्छे से ये सारे मसाले एक हो जाना चाहिए। देखिए गाइस, मैंने अपने हाथ में जो ब्रेसलेट पहनी हूँ मैंने नया बनाई हूँ। अगर आपको मेरे ब्रेसलेट के और मेरे जो मैं फिंगर रिंग्स पहनती हूँ उसकी जानकारी चाहिए तो आप लोग मुझे अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पे फॉलो कर कर देख सकते हैं, है ना आसिफ? तो चलिए अभी हम क्या करेंगे, ये चिकन को उठा लेंगे और इसके ऊपर ये मसाले अच्छी तरह से लगाएंगे।
हम्म।
एकदम अच्छे से लगाना है, बीच बीच में पूरे कर्ट के अंदर हमें इसे लग अच्छी तरह से मसाले पूरे उसके कर्ट कर्ट में लगा लेना है। अच्छी तरह से उसके लेग पे भी लगाना है, हमें गर्दन पे भी लगाना है। अच्छे से जो अंदर का जो पॉइंट है उसका जो देखिए जो अंदर का जो पूरा जो उसका फेटा वेटा रहता है, देखिए मैं कैसे हाथ डाल के अंदर तक का लगा रही हूँ। जितना अच्छे से ये मसाला लगेगा उतना अच्छा आपको टेस्ट आएगा। इसे मसाले को लगा के हम आधे घंटे के लिए इसे रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। कोई भी चीज़ देखिएगा आप जितना टाइम उसको मसाला लगा के या कोई चीज़ करके रखेंगे ना उतना अच्छा लगता है।
तो मैंने क्या की, मैंने इसे क्या करी, फॉइल पेपर में लपट ली। एक फॉइल पेपर हमें ले लेना है। अभी ये चिकन को उठा कर मैं रख दूँगी। मेरे पास में टाइम नहीं था तो इसीलिए मैंने इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट के लिए नहीं रखी। अगर आपके पास में टाइम है तो आधे से एक घंटे के लिए आप मैरिनेट के लिए रख दीजिए। यहाँ पर मैंने ली हूँ दो बॉयल अंडे। बॉयल अंडे को मैं थोड़ा सा मसाला लगा ली जो मेरे हाथों में ही लगा हुआ था, और ये दोनों बॉयल अंडे उनके अंदर के चिकन के अंदर के पार्ट में मैंने रख दिए ना सिर्फ।
हाँ।
इसी के साथ में मैंने आधा वाटी ली हूँ हरे वटाने फ्रेश वाले। उसी के साथ में मैंने एक गाजर ली हूँ, गाजर को मैंने लंबे लंबे में कटिंग की हूँ। चार से पाँच हाँ, मैंने फरज भी ली थी, फरज भी को भी मैंने अच्छी तरह से लंबे लंबे में कटिंग की हूँ। और एक बटाटा ली थी मैंने, बटाटे को भी मैंने एक बटाटे को मैंने चार हिस्से में कटिंग की हूँ। बटाटे का हमें कवर नहीं उतारना है, ऐसे ही डालना है, क्योंकि ये सब्जियों का फ्लेवर भी जब इसमें आएगा तो मज़ा आ जाता है। अभी इन सबको हम उसी मसाले में कोटिंग कर लेंगे और इसके आजू बाजू फैलाकर हम डाल देंगे। आप नॉर्मली इसे जब आपकी भाजी गल जाती है ना और चिकन भी पक जाता है तो आप इसे रोटी के साथ में नॉर्मली आप इसे खा सकते हैं, तो बहुत ही मज़ा आता है। एक बार ज़रूर बनाना। मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाई थी तो मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने आप लोगों के साथ में ये वाली रेसिपी को शेयर करना पसंद करी। मेरी एक आदत है गाइस, कोई भी रेसिपी सबसे पहले मैं खुद बनाती हूँ, मुझे खुद को अच्छा लगता है तो मैं आप लोगों के साथ में भी शेयर करना पसंद करती हूँ, है ना सिर्फ।
हाँ।
तो चलिए अभी हम क्या करेंगे, इसे मैं अच्छी तरह से फॉइल पेपर से कवर कर दूंगी। ये देखिए अच्छे से फॉइल पेपर से कवर करना, आपको एक फॉइल पेपर से कवर नहीं होगा तो फिर ऊपर से दूसरा फॉइल पेपर और एक लगा देना कि ये अच्छी तरह से पैक हो जाए, कहीं से भी इसका मसाला बाहर नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमें अभी सब्जियों को भी गलाना है और अभी हमारा चिकन पकाना ही है। हम 10 मिनट ही चिकन को पकाए थे तो और इसे कम से कम 20 से 25 मिनट तक का मैं पकाऊंगी। यहाँ पर मैंने लग रखी हूँ 2 लीटर पानी गर्म होने के लिए, उसके अंदर डाली हूँ 3 से 4 तेज पत्ते और थोड़े से साबुत अक्खे गरम मसाले जैसे कि लौंग, इलायची, काली मिरी, बड़ी बड़ी इलायची, बादियाम फूल, जायफल, जेवंदरी, ये सारे थोड़े थोड़े से गरम मसाले ऐड कर देना। अभी वो अभी उसके ऊपर रख देंगे हम छन्नी, छन्नी के ऊपर हमारा चिकन रख देंगे जो फॉइल पेपर में कवर किया हुआ है, उसको अभी हम ढक देंगे और मीडियम गैस पे हम कम से कम इसे 15 से 20 मिनट तक का इसे पकाएंगे। ये देखिए अच्छे से वाफ निकल जानी चाहिए। 15 से 20 मिनट में हमारा चिकन भी गल जाएगा और हमारी सब्जी भी गल जाएंगी। और गैस को रखना है मीडियम पे, पहले रखना है 5 मिनट हाई पे, फिर उसके बाद में 10 मिनट आपको मीडियम पे रखना है, है ना।
हाँ।
अगर आप ज़्यादा टाइम रखेंगे तो भी बहुत ही अच्छी बात है और अच्छी तरह से आपकी चिकन यानी सारी चीज़ें अच्छी तरह से गल जाएगी। चलिए अभी ये काफ़ी गर्म था, मैं इसे आराम आराम से खोल रही थी और देखने में ज़बरदस्त लग रहा था बहुत ही। और एक बात हाँ मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरा आसिफ सॉरी मेरा अशरफ का 10वीं का क्या था?
रिजल्ट आ गया है।
आ गया है और वो माशाअल्लाह पास हो गया है, है ना, आप लोगों की दुआ से।
हाँ।
अगर आप लोगों को पूरा वीडियो देखना है कि आसिफ अशरफ के रिजल्ट के बारे में, तो आप लोग मेरे अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पे जाकर देख सकते हैं कि उसका रिजल्ट देख के पूरी फैमिली ने किस तरह से अपने आंसू बहाए, है ना आसिफ।
हाँ।
चलिए अभी मैं इसको क्या कर रही हूँ, आप तो ऐसे ही खा लेना, मगर मुझे थोड़ा कैमरे में अच्छा दिखना पर चाहिए करके मैं इसके ऊपर पत्ता गोभी के पत्ते लगा दे रही हूँ साइड साइड में, इससे थोड़ा खूबसूरत लगेगा। उसी के साथ में मैं इसके ऊपर थोड़ा सा तिल डाल दूँगी, जो वाइट वाली तिल आती है ना, ये वाइट वाली तिल डाल दूँगी थोड़ी सी। उसके बाद मैं ऊपर से थोड़ा चाट मसाला पाउडर डाल दूँगी। उसी के साथ में मैं इसके ऊपर नींबू कटिंग करके रख दूँगी। नींबू निचोड़ के ज़रूर खाना, बहुत ही मज़ा आता है, है ना आसिफ। इसे आप दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, चपाती, चपा क्या हाँ हाँ, और रोटी के साथ में भी खा सकते हैं, और और आपकी मर्जी नान या जिसके साथ खाना उसके साथ खा सकते हैं ना।
मस्त मस्त बना था। चपाती।
चलिए अभी ये नींबू भी कटिंग कर कर मैंने यहाँ पर साइड में थोड़ा अच्छा दिखना चाहिए करके रख दी हूँ। उसी के साथ में मैंने रखी हूँ जो उसको अंदर मैंने अंडे रखी थी, वो अंडों को भी मैंने कटिंग करके थोड़ा बाहर रख दी हूँ। एक अंडा तो उसके अंदर ही है, है ना।
हाँ।
अभी कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर कमेंट में बताना गाइस। इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मुझे यूट्यूब पे फॉलो करो, लाइक करो, शेयर करो। अपने फैमिली मेम्बर में मेरी रेसिपी और मेरे ब्लॉग का चैनल ज़रूर शेयर करना गाइस, है ना।
हाँ।
और आप लोगों के लिए मैंने अजमेर गई थी तो बहुत सारी दुआएं की, और मेरा अजमेर का पूरा ब्लॉग देखना है, मेरे उंझा का ब्लॉग पूरा ब्लॉग देखना है तो भी आप मेरे अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पर जाकर देख सकते हैं। बस मैं हमेशा आप लोगों को दुआओं में याद रखती हूँ। मैं ये चाहती हूँ कि आप लोग भी मुझे हमेशा दुआ में याद रखना। मैं सारी आवाम को दुआओं में याद रखती हूँ और मेरी फैमिली के लिए भी दुआ करती हूँ। आप, आप लोग भी मेरी फैमिली है तो मैं आप लोगों के लिए भी दुआ करती हूँ। और अभी इसके बाद में कौन सी रेसिपी अपलोड होने वाली है ये तो आपको अपलोड होने के बाद ही पता चलेगा। चलिएगा देखते हैं अभी हमारा चिकन कितना सॉफ्ट और कितना जूसी बना है। माशाअल्लाह एकदम अच्छी तरह से हमारा चिकन गल चुका है। अभी इस चिकन को तोड़ के वो सब्जियों में लपेट के जब आप इसे खाएंगे ना तो इसका मज़ा ही दुगना हो जाएगा। ओ हो हो हो, ज़बरदस्त, सुपर से भी ऊपर रेसिपी हमारी बनी थी। अभी चालू होने वाली है मेरी डाइट। अभी मैं <laughs> डाइट कर रही हूँ, कितनी बार मैं डाइट करती हूँ और कितनी बार अपनी डाइट को तोड़ती हूँ, मेरा कुछ हिसाब ही नहीं है। आप लोगों के साथ में भी ऐसा कुछ होता है तो मुझे ज़रूर कमेंट में।